दोस्तो सहरा इब्राहिम, सोमालिया में रहने वाली एक 22 साल की लड़की है, जिसका जब अपने पती से डाइबोर्स हुआ, तो डाइबोर्स में उसे पैसा, सोना या चांदी नहीं, बलकि एक RPG हैंड ग्रेनेड मिला, अब वो ग्रेनेड का क्या ही करती, तो उसने सोचा क्यो ना इस ग्रेनेड को इन्वेस्ट किया जाए, अब भया हमारे स्टॉक एक्षिंग में तो ग्रेनेड इन्वेस्ट होता नहीं है, लेकिन सोमालिया के पाइरेट स्टॉक एक्षिंग में, 2010 में ग्रेनेड भी इन्वेस्ट हो जाता था, वहाँ खाना, वैपन्स, या कैरोसीन देकर भी shares खरीच सकते थे इसमें 72 companies listed थी और उनका काम था ships को hijack करना उन्हें लूटना और उसके बदले उनसे फिरोती लेना तो सहरा इब्राइम ने अपना RPG ग्रेनिट जिसकी price 2000 डॉलर थी उसको देकर एक company में invest कर दिया और 38 दिन बाद जब वो pirates लूट कर वापस आये तो उसे अपने shares के बदले 75,000 डॉलर मिले यानि 38 दिन में उसका पैसा डबल नहीं बलकी 37 गुना हो गया अगर आपको यह मौका मिलता तो क्या आप इसमें invest करना चाहेंगे कमेंट करके ज़रूर बता है